आज मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ ऐसी कहानी जिसको सुनने के बाद आप भगवान से गरीब होने की शिकायत बंद कर देंगे और आप उस रास्ते पर आगे बढ़ जाएंगे जो आपको अमीरी की तरफ लेकर जाएगा कहानी कुछ ऐसी है कि एक गरीब आदमी था और वो हमेशा ही भगवान से अपनी गरीबी की शिकायत करता रहता था उससे शिकायत यह थी कि जोपड़े से कुछ दूर रहने वाला आदमी एतना आमीर है और वो गरीब और अमीर आदमी को सब कुछ असानी से मिल जाता है और गरीब को हमेशा ही महनत करना होती है तब भी कई बारों से भूखा रहना होता है रोज रोज की शिकायत से उनकर भगवान ने सोचा चलो आज इसको जवाब दे ही दिता हूँ तो ऐसे महाबवान ने क्या करा कि जो अमीर आदमी था उसको गरीब आदमी के बराबर गरीब बना दिया और दोनों को ही मशली पकड़ने वाली एक छड़ी दे दी दोनों को एक पराबर का जोपड़ा दे दिया और दोनों के हालात बिलकुल एक जैसे कर दिये क्योंकि दोनों ही बराबर के गरीब थे और दोनों के बास मचली पकड़ने वाली छड़ थी तो दोनों ही मचली पकड़ने लगे पहले दिन दोनों नहीं दस मचली पकड़ी मचली पकड़ने के बाद जो आदमी पहले से गरीब था उसने पूरी 10 मचलीओं को बेच दिया और बदले में उसे 2000 रुपे मिले अभिस आदमी ने अपने लियों अच्छा खाना खरीदा थोड़ी मिठाई खरी दी और उस आदमी ने अपने पूरे परिवार के साथ मिलकर वो राद बहुत अच्छी तरहीड़ी शेरिकरे से पर्टी करते बे बनाई पहले से गरीब था जिसने अपनी मशली के सारे पैसे पहले ही खर्च कर दिये थे उसे फिर से दस मशलीया मिली इस बार भी वही हुआ शिकायद करने हाले शखते ने अपनी सारी मशली को बेच दोड़ा खाना जाद मिला लेकिन उनका पेड ठीक से भरा नहीं था फिर भी किस खड़ और खरी दी और उसके साथ ही तीन लोगों को अपने साथ काम करने के लिए रख लिया हर एक को 5.5 रुपए दे करके उसके पास 100 रुपए भी भी बचे थे तो उसने वह पैसे बच्षत में लगा दिये और दिन बे शिकायत करने वाले को सिर्फ 10 मश्लियां मिली उसे 2000 रुपए मिले और उसने उन सारे पैसे को फिर से किसी ना किसी जगह पर बहाने बना करें कि खर्च कर दी और उसके पास जराभी पैसे उसने नहीं बचाए लेकिन दूसरे शक्स को शाम होते होते चालिश मश्लियां मिल चुकी थी उसके बाद उस परिवार ने पेट भर के चार मश्लियां दी जिसके बाद उस परिवार ने पेट भर के खाना खाया और उसने बागी की 36 मश्लियां बेज दी और उसे 7200 रुपए कमाए अगले दिन उसने 3000 रुपए में तीन छड़े और खरी दी और उसके पास कुल 7 छड़े हो चुकी थी उसके पास कुल मिलाकर अ ज्यादा थका हुआ भी नहीं था उसके पास 7 छड़े थी जो कि इसकी ही थी उसकी एसेट थी उसके पास काम करने वाले लोगों की एक टीम थी जो उसके लिए काम करती थी और शाम को इस इंसान ने 6-6 मश्लियों को बेज कर 13200 रुपए कमाए उसके पास पहले के बचे हु और थोड़ा अच्छा खाना भी खाया वो आदमी यही काम हर रोज करता रहा और थोड़ी दिन में पहले से ज्यादा अमीर हो चुका था उसने अपने पुराने घर को फिर से खरीद लिया और अब इसके लिए मश्ली खाना मजबूरी नहीं शौक था साथ ही उब उसके काम इंसान को इतना आराम क्यों दिया अब आप समझदार हैं आप यह समझ चुके होंगे कि भगवान किजी का फेवर नहीं करते वो सभी को एक जैसे ही देखते हैं सभी को एक जैसे मौके देते हैं सभी को एक जैसे संसाधन देते हैं सभी को सफल और धनवान होने का अधिकार पर आपको ये भी समझना होगा कि दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं मिलता इस कहानी में भी आपने देखा कि इस इंसान ने गरीब ही से वापिस अमीर होने के लिए पहले कुछ समय तक आधा पेट खाना खाया उसके बाद भर पेट खाना खाया फिर भी बचत के साथ पैसे करें और अपने पैसे को सही तरह से इंवस्ट भी करता रहा जबकि गरीब इंसान सिर्फ मजे में लगा रहा और शिकायत करता रहा और हमेशा गरीब बना रहा अगर आपको लगता है कि अमीर इंसान रिच होने के लिए तकलिफ है नहीं उटाते तो ऐसा नहीं है वो पैसे कैसे कमाया जाए और अपने पैसे को सही तरह से खर्च करिए अपने पैसे को सही तरह से इंवस्ट करिए और जब आप ऐसा करेंगे तो आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक पाएगा कोई भी नहीं अब यहां मैं आप से एक सवाल करने वाला हूं और कमेंट में उसक खुद लेना शुरू कर दें और फिर कोई भी रुकावट उन लोगों को अमीर होने से ना रोक पाए तो इस वीडियो को आप शेर करिए फेस्बुक पर इस वीडियो को शेर करिए अपने वाटसप पर इस वीडियो को शेर करिए और मुझे विदा दीजिए मैं आपके मिलूँगा अगले वीडियो में तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद